बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets. अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा kadak chai कैसे बनती है, कौन सी चीज़ कब ऐड करनी चाहिए, कब नहीं ऐड करनी चाहिए, ऐसा क्यों करना चाहिए, क्यों नहीं, सभी बातें मैं आज आपको तफसील से बताऊंगा। सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अपने प्यारे से सॉस पैन में वन लीटर मैंने लिया है खुला फुल ऑफ क्रीम मिल्क और हाफ कप इसमें मैं पानी का ऐड कर दूंगा। चलें जी, अब मीडियम टू हाई फ्लेम के ऊपर आप इसको पकाएंगे कब तक, जब तक कि अच्छे से इसमें बॉयल ना आ जाए। चाहे आप कावे से बनाएं चाहे चाहे दूध से बनाएं, कभी भी बॉयल आने से पहले कुछ भी ऐड मत किया करें। चलें जी, बॉयल आ चुका। सबसे पहले इसमें जाएगी पत्ती। तो यहाँ पे पाँच कप चाय बना रहा हूँ मैं, तो फाइव टी स्पून इसमें पत्ती के जाएंगे, जिस मर्जी ब्रांड के आप ले लें। और अच्छे से इसको मिक्स करेंगे। चीनी ऐड कभी नहीं करते स्टार्ट में चाय में, पत्ती के साथ भी नहीं, क्यों मैं आगे जाके आपको बताऊंगा। चलें जी, तब तक हम इसको पकाएंगे जब तक ये पत्ती जो है अपना कंप्लीट कलर नहीं दे देती। चलें जी, यहाँ पे कलर आ चुका है। सबसे पहली चीज़ दालचीनी का एक टुकड़ा जाएगा तकरीबन एक इंच का, और साथ ही इसमें जाएगा अदरक। अदरक के तीन छोटे स्लाइसेस इसमें ऐड करेंगे। और ये पत्ती का जब कलर निकल आए एंड पे तभी ऐड करते हैं, क्योंकि अगर स्टार्ट में करेंगे तो इनका फ्लेवर इतना ज़्यादा हो जाता है कि चाय में जस्ट यही चीज़ें रह जाती हैं, चाय की अपनी एक महक खुशबू जो है वो कम हो जाती है। चलें जी, अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो पाँच कप चाय है तो पाँच टीस्पून मैं इसमें चीनी के ऐड करूँगा, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और खुशबू के लिए मैं इसमें शक्कर का इस्तेमाल करूँगा। अगर सर्दियों में आप चाय बनाएं और ख़ाली शक्कर से ही बनाएं तो यकीन करें वो भी बहुत अच्छी बनती है। शक्कर से क्या होता है कि एक तो खुशबू आती है, दूसरा इसके हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं, सर्दियों में आपको सर्दी कम लगती है। चलें जी, अब अच्छे से आप इसको फेंट दें। चाय को फेंटा क्यों जाता है मैं आपको बताता हूँ। इससे चाय फ्लफ़ी हो जाती है, इसके ऊपर एक तो खूबसूरत सी झाग भी आ जाती है जो देखने में अच्छी लगती है। और दूसरी बात, चीनी को हमेशा एंड पे ऐड किया करें। अगर मतलब चीनी डालने के बाद सिर्फ दो से तीन मिनट आपने पकाना चाय को, स्टार्ट में ऐड कर देंगे तो उससे चाय जो है वो थोड़ी सी ना लेसदार हो जाती है, जो कि बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से पका लिया है, डन हो गई है। अब इसको निकालते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अपने प्यारे से कप में चाय डालते हैं और तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें नेमतें और बरकतें जो दी उसने हमारे हाथों में, हमारे खानों में। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और एक प्यारा सा खूबसूरत सा कमेंट भी कीजिएगा। अब दीजिए ijaz Ansari को इजाज़त, अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज़।